नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में गुढल के पोधे को पानी में प्रूफागेट करेंगे आज मैं आपको वाटर एयर लेरिंग के बारे में बताऊंगा इसका क्या क्या प्रोसीजर होता है इसमें आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है सब कुछ आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों जिस ब्रांच पर आपको water layering करनी है वहाँ के पत्तों को आप remove कर लें जिससे यह process करने में आपको आसानी होगी water layering आप pencil की thickness से लेकर अंगुठे यानि थम की थिकनेस तक की ब्रांच में भी कर सकते हैं आपको एकटम से जो नई ब्रांच होती है सोप्टूड वाले जो ब्रांच होती है उस पर आप इसे ना करें वाटर लेरिंग करने के लिए रेनी सिजन और स्प्रिंग सिजन बेस्ट रहता है यानि ऐसे मोसम में आप इसे करें जब टेम्प्रेचर बिल्कुल नोर्मल सा रहता है लेकिन फिर भी इसे आप गर्मी के मोसम में भी कर सकते हैं लेकिन तब कि स्थिती में आपको डारेक्ट सनलाइट से इसे बचा कर रखना होगा अगर आपका पौधा खूली जगह पर फुल सनलाइट में लगा है तो आप लेड ब्रांच को कपड़े वगरे से ढख दें इससे पानी गर्म नहीं होगा और नए बनते रूट्स भी नहीं जूल सेंगे मतलब वाटर लेरिंग में आपको वाटर को गर्म होने से बचाना है इस बात का आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है तो दोस्तों जैसा कि यह प्रोसेस आपने देखा सेम इसी तरह आप भी करें और यह प्रोसेस बिल्कुल केरफूली आप करें अपनी उंगलियों को बचाते हुए यह प्रोसेस अगर आप अभी रहनी सिजन में करते हैं तो इसमें आपको दोबारा पानी डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन अन्य मोसम में इसमें हर सब्ता पानी डालने की जरूरत पड़ेगी मतलब प्लास्टिक के अंदर का पानी धीरे-धीरे कम होते रहता है लेकिन बारिस के मोसम में लेट ब्रांच को पानी बारिस से ही मिल जाता है इस वज़े से इस मोसम में प्लास्टिक का पानी घटता नहीं है लेकिन फिर भी एकात बार डालने की ज़रूद पढ़ सकती है आप बीज बीच में इसे चेक करते रहें इस प्रोसेस में आप प्लास्टिक की थहली की जगह प्लास्टिक की बोतलों को भी ले सकते हैं अगर इसमें पानी के इस तर घटता है तो आप सीरिन से वाटर इंजेक् लेरिंग की हुए मुझे डेड़ महीने के लगबग हो चुके हैं और अब इसमें आप देख सकते हैं इसमें रूट्स भी बन चुके हैं तो अब मैं इस प्लास्टी के थैली को रिमू करके आपको इसका रूट्स अपडेट दिखाता हूँ वाटर लेरिंग करने के बाद जब आपकी लेरिंग सकस हो जाती है तो आप उसे कट करके एकदम से बड़े पोर्ट में ना लगाएं आप यहां पर छोटे से छोटा पोर्ट लें जितने मिया समा जाएं नहीं तो महीनों की मेहनत पर पानी फिर जाएगा देखिए यहां पर ह कुछ होता क्या है जब इसे एक्दम से बड़े पोर्ट में रिपोर्ट करते हैं तो जाहिर है बड़ा पोर्ट मिटी जादा लेगा और ज्यादा मिट्टी की वज़े से उसमें मोच्चर भी ज्यादा होगा इस वज़े से हमारा प्लांट सर्वाइब नहीं कर पाएगा तो एक रीजन यह हो गया और जो दूसरा रीजन में आपको बताने जा रहा हूं वह सबसे इंपोर्टेंट है पानी में प्रूफागेट करने के बाद वह ब्रांच पानी की हिसाब से ही ढ़ल जाता है और जब हम उसे मिट्टी में या कोई भी अधर मीडिया में सिप्ट करते हैं तो वह अचानक से रिपोर्टिंग सोक में चला जाता है अगर वह नई मीडिया में ढ़लता है तो वह सर्वाइब कर जाता है अधर वाइज मर ज इससे इसे ताजगी मिलेगी ठंडेक मिलेगी और इसके सर्वाइब करने के चांसे मैकसिमाम हो जाएंगे तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में तब तक के लिए आपका धन्यवाद थैंक्स फर वाचिंग दिस वीडियो